deled पूरा करने वाले शिक्षकों की खुशियाँ थमने के नाम ही नहीं ले रहे। deled जो कंप्लीट कर चुके हैं, उनके एक से एक बढ़कर खुशियाँ आ रहे हैं। क्या है खुशखबरी? यदि आप नहीं जानते हैं तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंतिम तक ज़रूर से ज़रूर देखिए। मोदी सरकार ने फिर से एक बार जीतने की खुशखबरी में फिर से शिक्षकों के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आए हैं। बहुत ही एक अच्छी खुशखबरी है। यदि आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक ज़रूर देखें। जैसे ही मोदी सरकार का, आप सभी को पता है मोदी सरकार का राज फिर से स्टार्ट हो चुके हैं और आप सभी का भी deled का कोर्स का कंप्लीट हो चुके हैं। इन सभी बातों को देखते हुए मोदी सरकार ने फिर से आप सभी के लिए एक से एक बढ़कर खुशियाँ ला रहे हैं। उन सारे टीचर्स के लिए खास करके जो कि deled कंप्लीट कर चुके हैं उनके लिए। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में और देखते हैं कि मोदी सरकार आप सभी शिक्षकों के लिए फिर से क्या नई खबर बन के आए हैं। वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें। वीडियो पसंद लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना कभी भी ना भूलें। इसी प्रकार से खुशियाँ देखते रहे हमारे इसी चैनल पर। तो चलिए बिना देरी के हुए डायरेक्टली हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि वो जो खुशखबरी है वो किस प्रकार से खुशखबरी है, जिसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं स्क्रीन पर। deled पूरा करने वाले शिक्षकों की खुशियाँ थमने के नाम ही नहीं ले रहे हैं। एक से बढ़कर एक खुशियाँ मोदी सरकार की ओर से आ रहे हैं। फिर से मोदी सरकार ने एक बार deled करने वाले शिक्षकों के लिए ज़बरदस्त खुशखी खुशखबरी दिए गए हैं। क्या है खुशखबरी, आइए जानते हैं। पूरी वीडियो देखें, देखने के लिए ज़रूर आप यहाँ पर उत्सुक हो रहे हैं तो थोड़ी सी इंतज़ार करें, क्योंकि नीचे में एक लाइक का बटन दिए गए, जल्दी से जाएँ और लाइक को कर दें ताकि आप नीचे का यानी आगे का वीडियो देख पाएँ। जब तक आप लाइक नहीं करते हैं तब तक आप यह वीडियो यहीं पर ही रुक जाएंगे, आगे वीडियो नहीं बढ़ेंगे। इसलिए जल्दी से जाएं और नीचे लाइक का बटन से जल्दी से दबा दें ताकि यह वीडियो आगे की ओर पहुंच जाए। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आज की यह खुशखबरी क्या है आप सभी के लिए बनकर आ रहे हैं। जैसे कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त खुशखबरी है। हरी झंडी जो है दिखा दिए गए फाइव लैक्स फाइव लाख शिक्षकों के लिए। तो आइए एक से एक बढ़कर यहाँ खुशखबरियाँ जो है वन बाय वन करके यहाँ पर समझने का कोशिश करेंगे और जानेंगे कि यहाँ पर खुशखबरी क्या है। जैसे कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, साफ साफ लिखे गए पाँच लाख शिक्षकों की भर्ती करेगी केंद्र सरकार। तो केंद्र सरकार की ओर से फाइव लैक्स जो शिक्षकों की यहाँ पर भर्ती करने जा रहे हैं। आइए वन बाय वन करके समझते, साफ साफ लिखे गए मानव संसाधन विकास मंत्रालय के एक सौ दिन के एक्शन प्लान को पीएमओ ने दी हरी झंडी। पाँच साल में योजनाओं की होगी समीक्षा। आइए पूरी जानकारी यहाँ पर देखते हैं कि क्या चीज़ है, पूरी अपडेट को यहाँ पर समझते हैं। जैसे कि स्क्रीन पर यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे, इसमें लिखे गए भारत को भारत को दुनिया के सर्वश्रेष्ठ 100 शिक्षण संस्थानों की रेस में शुमार करने की तैयारी के तहत मोदी सरकार पाँच लाख शिक्षकों की भर्ती करेगी। भर्ती की अधिसूचना 30 जून को जारी होगी। 30 जून को जारी होगी। केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारों की की भी भर्ती में जिम्मेदारी तय की गई। यहाँ पर खास बात, इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आपका जो है 30 जून तक आपका जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिए जाएंगे। यह डेट आप सभी याद रखें। और शिक्षकों की जो भर्ती है टोटल पाँच लाख टीचर्स के भर्ती यहाँ पर जो है दिए जा रहे हैं। टोटल फाइव लाख शिक्षकों की भर्ती है। आप सभी deled कंप्लीट कर चुके हैं, आप सभी को भी मौका यहाँ पर मिलने वाले हैं। इसीलिए यहाँ पर तीस जून को अपने अपने आप को तैयारी करके रख ले कि आपको जो तीस जून को भरना है आप सभी को फॉर्म, तो इस बात को खास ख्याल रखें। इसके साथ लिखें, केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारों की भी भर्ती जिम्मेदारी तय की गई है। शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करने की नई शिक्षा, एक प्रकार के शिक्षाओं में एक नई रणनीति यहाँ पर मोदी सरकार फिर से रचने जा रहे हैं। पिछली बार जो रचे उन्होंने बारह लाख लोगों को शिक्षित कर दिया, जो अनट्रेंड है उनको शिक्षित कर दिए गए। लिखे गए हैं कि योजनाओं को हर पाँच साल में रिव्यू होगा, विशेषज्ञ उनमें सुधार करने की के अलावा कमियों को दूर करने की कोशिश करेंगे। यानी कि अलग-अलग तहत पर देखे जाएंगे किस किस प्रकार से वहाँ पर गलतियाँ हो रही हैं, वे सारी गलतियों को हटाएंगे और यहाँ पर नए नए प्रस्तावना को पास करने की उम्मीद जताई जा रही है। सूत्रों के मुताबिक मानव संसाधन विकास मंत्रालय के एक सौ दिन के एक्शन प्लान, एक सौ दिन के एक्शन प्लान यहाँ पर करें, करने के लिए जा रहे हैं। एक्शन प्लान, एक्शन प्लान प्रस्ताव को प्रधानमंत्री कार्यालय ने पास कर दिए गए हैं। बहुत ही एक ज़बरदस्त खुशखबरी है जो मानव विकास संसाधन मंत्रालय की ओर है, एम एच आर डी जिसको कहते हैं, उसके द्वारा जो है पास कर दिए गए। यहाँ पर साफ साफ लिखे गए हैं कि उसको जो है फॉरवर्ड कर दिए गए, मतलब लागू कर दिए गए हैं। बहुत जल्दी वैकेंसी आने वाले। इसके लिए यह भी लिखेगी कि ये एक्शन प्लान इकतीस मई को जन जनादेश के जनादेश के जनादेश के सामने सार्वजनिक कर दिया जाएगा। यहाँ पर देख पा रहे हैं बहुत ही विशेष रूप से यहाँ पर पब्लिश करने का जो है बात यहाँ पर छेड़ी जा रही है, सामने सार्वजनिक कर दिया जाएगा। शिक्षा नीति की योजनाओं को पाँच साल के भीतर लागू करना होगा, जिनका विशेषज्ञ रिव्यू करेंगे। शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ किताबी ज्ञान देना ही नहीं, बल्कि स्किल में सुधार करते हुए रोजगार या व्यवसाय से जुड़ना रहेगा, जोड़ना रहेगा। नई, फिर आगे लिखेंगे इसमें नई, नई शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति की योजनाओं को लागू करने का काम पंद्रह अगस्त से शुरू होगा।
फिर आगे इसमें लिखे गए हैं मंत, मंत्रालय के एक्शन प्लान में विषय एक्शन टाइम लिमिट लिमिट और और जवाबदेही भी तय की गई है। यदि कोई विभाग या अधिकारी अपने काम की ढील करते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई कार्रवाई भी कार्रवाई भी की जा सकती है, कार्रवाई भी की जा सकती है। इसमें संबंधित अधिकारी की ज़िम्मेदारी तय की गई है। यानी कि यह यहाँ पर जो है कहे जा रहे बहुत सारे ऐसे शिक्षक होते हैं जो कि सरकारी नौकरी तो ले लेते हैं, ले लेते हैं तो एक सरकारी शिक्षक बन जाते हैं, लेकिन बच्चों को वहाँ पर जो सही से पढ़ाते नहीं है, पढ़ाते नहीं है, जिसको प्रति यहाँ पर एक्शन लिए जाएँगे उन सारे शिक्षकों पर जो अच्छे से बच्चों को पढ़ाते नहीं, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ जो मिडिल स्कूल में या सरकारी स्कूल में जो बच्चे पढ़ाते उनके पेरेंट्स कभी देखने भी नहीं जाते कि हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, जिसके कारण कहीं पर कंप्लेन जाने की संभावना नहीं होती है। लेकिन लेकिन यहीं पर अगर प्राइवेट स्कूल का बात करते हैं तो प्राइवेट स्कूल में हर एक सप्ताह हर एक वीक पेरेंट्स का मीटिंग होते हैं, जिसमें जिसमें शिक्षकों जो है तरह तरह के वहाँ पर कंप्लेन को जिक्र किए जाते हैं। लेकिन जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे रहते हैं वहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी पेरेंट्स मीटिंग नहीं होते हैं। तो आप नीचे कमेंट लिखकर बताएँ कि जो वीकली में प्राइवेट स्कूल में जो पेरेंट्स मीटिंग होते हैं, क्या वो सभी मीटिंग भी एक सरकारी स्कूल में होने चाहिए ताकि सरकारी स्कूल का जो शिक्षा है, शिक्षा अच्छे से अच्छे बढ़ सके। नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएँ। और जिन शिक्षकों को पढ़ाने का अच्छे से ढंग नहीं है उस सभी सारे शिक्षकों को हटाया जाए और नए नए शिक्षकों की नियुक्ति किए जाए जो अच्छे पढ़ाने में एक्टिव है। तो क्या आप इस पर विचार करना चाहते हैं? अपने कमेंट बॉक्स पर ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। इस बात को खास ख्याल रखिए, क्योंकि अगर गवर्नमेंट स्कूल में, अगर एक, एक प्राइवेट स्कूल में अच्छे पढ़ाई हो सकते हैं तो एक सरकारी स्कूल में भी अच्छे पढ़ाई हो सकते हैं। डिपेंड करते हैं शिक्षक के ऊपर, क्योंकि शिक्षक ही स्कूल की शोभा बढ़ाते, शिक्षक ही सारे कुछ कर सकते हैं। अगर शिक्षक चाहेगा तो कितनों भी बच्चे को अच्छे से अच्छे ट्रेन करके उसको आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन सरकारी शिक्षक में वे सारी खूबियाँ नहीं होते हैं, वे सारे शिक्षक नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अगर बच्चों को पढ़ाएंगे तो भी पचास हज़ार उनको मिलेंगे और नहीं भी पढ़ाएंगे तो भी पचास हज़ार रुपया उनको सैलरी मिलने ही वाले। इसीलिए मैक्सिमम शिक्षक जो है अपने बच्चों को अच्छी तरह से शिक्षा नहीं देते हैं, जिसके कारण पेरेंट्स भी सोचते हैं कि शायद हम अपने बच्चों को मिडिल स्कूल में पढ़ाएं, एक सरकारी स्कूल में पढ़ाएं, इसीलिए उनको एक सच्चा अच्छा शिक्षा नहीं मिले। ऐसा बात नहीं है कि मिडिल स्कूल में सरकारी स्कूल में पढ़कर कोई बच्चे अच्छे नहीं कर सकते, बशर्ते उसको मार्गदर्शन अगर अच्छे मिले, अच्छे शिक्षक मिले तो वे भी एक अच्छे स्टूडेंट, एक वे भी आगे चल के एक अच्छे प्रोफेसर भी बन सकते हैं, एक से एक साइंटिस्ट भी बन सकते हैं।
इसीलिए कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएँ, जो प्राइवेट जो स्कूल सरकारी से स्कूल है उनमें अगर जिन शिक्षकों में क्वालिटी नहीं उनको हटाया जाए या इसी तरह से छोड़ दिया जाए, उनको पचास हज़ार रुपया प्रत्येक महीना लेने दिए जाए। अपने कमेंट बॉक्स पर कमेंट बॉक्स पर ज़रूर विचार को व्यक्त करें। यहाँ खास पॉइंट यहाँ पर लिखे गए हैं, केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारों की भी भर्ती में जिम्मेदारी तय की जाएगी। ज़रूर से ज़रूर कमेंट बॉक्स पर बताइएगा। इसके बाद आप सभी से एक नीचे कमेंट ज़रूर आप करें, क्या आप इस फॉर्म को भरने में इच्छुक है या नहीं है, तो प्लीज़ करके यहाँ कमेंट बॉक्स पर अपने विचार को ज़रूर से ज़रूर व्यक्त। यहाँ पर जो है साफ साफ यहाँ पर जो है कमेंट आपको करने, क्या आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं? हाँ, हम इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताएँ। नहीं, हम इस फॉर्म को नहीं भरना चाहते हैं। अगर आप भरना चाहते हैं तो भी नीचे कमेंट करें और नहीं भी भरना चाहते तो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इससे इस बात का पता चलेंगे कि जो पाँच लाख जो शिक्षक की भर्ती आने वाले हैं उसमें कितने लोग इंटरेस्टेड है भरने के लिए और कितने लोग इंटरेस्टेड नहीं है, इस बात की यहाँ पर पुष्टि होंगी। इसीलिए नीचे कमेंट लिखकर ज़रूर बताएँ और यदि आप तैयारी करना चाहते हो उस पाँच लाख वैकेंसी का तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या आप एक सरकारी शिक्षक बनने के लिए तैयार हैं या नहीं तैयार है। नीचे कमेंट लिखकर ज़रूर बताइएगा। इस पाँच लाख भर्ती की प्रक्रिया को क्या हमारे द्वारा हमारे इस चैनल पर दिखाए जाने चाहिए या नहीं दिखाए जाने चाहिए? क्या आप हमारे साथ पाँच लाख शिक्षकों की तैयारी करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते? नीचे अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट होंगे उसके हिसाब से हम आपके आपके तक आपका कोर्स को कंप्लीट करवाएँ। जिस प्रकार से आप सभी का सक्सेसफुल deled का कोर्स हमारे DIGITALCLASS के माध्यम से ही कंप्लीट हुए हैं, उसी प्रकार से बाकी भी आपका जॉब भी सरकारी शिक्षक भी आपको इसी चैनल के माध्यम से ही आप बन पाएंगे। तो कितने लोग हमारे हमारे साथ यहाँ पर तैयार हैं एक सरकारी शिक्षक बनने के लिए, नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आप सभी के लिए जो सरकारी पाँच लाख जो शिक्षक की भर्ती आने वाले उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वही क्वेश्चन को आप सभी के साथ शेयर करेंगे। इसीलिए नीचे कमेंट लिखकर ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे हमारे जो इस चैनल में है ऑलरेडी जो शिक्षक से भर्ती या भर्ती के लिए काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ पर डाले गए हैं। यदि आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो जाकर यहाँ पर देख सकते हैं। आइए यहाँ पर हम आप सभी के लिए दिखाते हैं कि कौन सा है। आपको सबसे पहले हमारा वीडियो प्लेलिस्ट में यहाँ पर सर्च करने हैं DIGITALCLASS, उसके बाद वीडियो मैनेजर में जाने। वीडियो मैनेजर में जाने के बाद जैसे आप नीचे के नीचे धीरे धीरे करके स्क्रॉलिंग करते हैं वैसे ही आपको यहाँ पर कुछ क्वेश्चन मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे हैं शिक्षकों के लिए खुशखबरी, सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं तो जल्दी से एक काम करें, मतलब इस वीडियो को आप देखें। उसके बाद यहाँ पर भी सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं तो जल्दी से एक काम करें, इस वीडियो को देखें। यहाँ पर जो भी सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं सच में वे सारे इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में अच्छे रिस्पॉन्स नहीं आने के कारण जो हमने इस वीडियो को अपलोड करना बंद कर चुके हैं, क्योंकि मुझे लगे कि आप सभी प्राइवेट स्कूल में ही खुद से सरकारी शिक्षक नहीं बनना चाहते हैं, इसीलिए इसमें जो कोई ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं मिलने के कारण इस सब सारे वीडियो को मैंने अपलोड करने के लिए बंद कर दिए गए। अगर आप चाहते हैं कि मैं फिर से आप सभी के लिए इस सब सारे वीडियो अपलोड करें, एक, एक सरकारी शिक्षक बनने में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए, ताकि हम फिर से आप सभी के लिए नए-नए क्वेश्चन लाएं जो एक सरकारी शिक्षक बनते वक्त आपको पूछे जाएंगे। वही क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको वही क्वेश्चन ही आएंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम फिर से ये सब सारा क्वेश्चन स्टार्ट करें तो नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर से ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चीज़ को ज़रूर बताएं कि क्या आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, यस या नो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ।